ये जाति व्यवस्था बहुत बुरी चीज़, मैं इसका बहिष्कार करता हूँ, बाबा साहब भी करते थे। हम तो पैदा होते दलित नहीं होते हैं, अब ये समाज हमें बताता है कि ये दलित है।
चलिए तो शुरू करते हैं। <clears throat> चंद्रशेखर जी से कई तरह के सवाल पूछे जाएंगे, क्योंकि युवा नेता हैं और डिजिटल जमाना है, तो उसको लेकर भी हम परखेंगे सर आपको।
जी ठीक
आ, कहा जाता है पहला चुनाव हारने, दूसरा हरवाने और तीसरा जीतने के लिए लड़ा जाता है।
जी।
मौजूदा स्थिति में हम देखें चंद्रशेखर कौन सा चुनाव लड़ रहे हैं, कितनी सीटों पर लड़ रहे हैं, कितने पर दावेदारी है?
ये लाइन मान्यवर काशीराम साहब की है कि पहला चुनाव हारने के लिए, दूसरा पहला चुनाव हारने के लिए, दूसरा हराने के लिए और तीसरा जीतने के लिए। लेकिन मैं समझता हूँ अब समय बदल गया है। आपने कहा ना डिजिटल हो गया है, तो अब पहला चुनाव जीता भी जा सकता है। तो हम जब अपने पहले चुनाव में, पहला चुनाव का अनुभव हमें उपचुनाव में हुआ जब बुलंदशहर हम लड़े, तब हम वहाँ तीसरे नंबर पर रहे। समाजवादी और आरएलडी का गठबंधन हमसे पीछे था और congress भी हमसे पीछे थी। तो पिछले पाँच साल में इतनी बुनियादें तो हमने अपनी जड़ें गहरी कर ली हैं उत्तर प्रदेश के अंदर कि हम अपना विधायक जिता सकते हैं। तो इलेक्शन अब शुरू होगा, पार्टी जो तय करेगी जितनी सीटों पे जहाँ जहाँ मजबूती से लड़ेगी, गठबंधन करेगी नहीं करेगी, उन सब पे काम करेंगे। तो अभी तो शुरू हुआ है, अभी चुनावी समर स्टार्ट होने वाला है।
इसीलिए हमने बैठक भी की है कि चंद्रशेखर आए, बैठक में बताएं कि भाई प्लान क्या है आगे का। क्योंकि देखिए दलित वर्ग में आपकी एक बड़ी दावेदारी है और हम जैसे चूंकि सब कोई आजकल डिजिटल पर है, अलग अलग तरह के रील्स आते हैं, वीडियोस छोटे छोटे, तो उसमें चंद्रशेखर का देखिए क्रेज तो दिखता है और जिस समाज का प्रतिनिधित्व करने का आप दावा कर रहे हैं उसको लेकर एनसीआरबी के आंकड़े भी बहुत डराने वाले हैं। और जो लाइन ऑफ पॉलिटिक्स है आपकी वो भी बीएसपी वाली लाइन ऑफ पॉलिटिक्स है, चूंकि दोनों जो पार्टियां हैं अब आपकी वो एक ही वर्ग को लेकर अपना प्रतिनिधित्व होने का दावा करती हैं। मायावती जी ने एक वक्त कहा था कि दलित उन्हें देवी की तरह पूजते हैं, चंद्रशेखर भी क्या उनको देवी की तरह ही मानते हैं? और दलितों का अब सच्चा साथी कौन है?
देखिए, पहली बात तो एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, ये जाति व्यवस्था बहुत बुरी चीज़, मैं इसका बहिष्कार करता हूँ, बाबा साहब भी करते थे। हम तो पैदा होते दलित नहीं होते हैं, अब ये समाज हमें बताता है कि ये दलित है ना, हमने बनाया। तो मैं तो प्रयास कर रहा हूँ कि वंचित वर्ग के लोगों को, जिनको मैं बहुजन समाज कहता हूँ, उनकी बात करूँ। दलितों की भी लड़ाई में लड़ता हूँ, पिछड़ों की भी लड़ता हूँ। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अभी चल रही है, आप देखिए कोई नेता नहीं गया, तो मैं वहाँ तीन दिन पढ़ा रहा।
फिर माइनॉरिटी की जब C N P R N R C का मामला था तो उनकी भी लड़ता हूँ, किसानों की भी लड़ता हूँ, मजदूरों की भी। अब सोच रहा हूँ कि कब ये आप मानेंगे कि एक दलित जाति में पैदा होने वाला आदमी सबका नेता हो सकता है, ये बड़ा कठिन है। योगी जी ठाकुर हैं, वो सबके नेता हो सकते हैं, लेकिन एक दलित सिर्फ दलित का नेता हो सकता है। इस लाइन को मीडिया को नकारना चाहिए। इंसान अपनी ताकत से, अपनी क्षमताओं से बढ़ता है, तो हमें अवसर मिलेगा, हम इसको करेंगे। मैं, हमारे यहाँ देवी का और देवताओं का कॉन्सेप्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ जिनको देवी कहा जाता है ना, उनकी हत्याएं भी होती हैं। मैं अभी बिजनौर से लौटा हूँ, एक 24 वर्षीय नेशनल प्लेयर की सरेआम हत्या हुई है दिन के 2 बजे। ये कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में, बहन बेटियां सेफ नहीं है, बच्चियों की हत्याएं होती हैं और वो नेशनल प्लेयर है। मजाक बनता है, 6 घंटे रिपोर्ट लिखी जाती। एनसीआरबी के आप खुद कह रहे हैं डाटा डरावना है। इस डरावने डाटे में और इस लोकतंत्र में लंबे समय से हम लोग कहाँ हैं? तो रोते रहते हैं और हमारी रोने की चीखें किसने नहीं सुनी, हम लोग मर रहे हैं उसकी चीखें किसने नहीं सुनी। तो अब सुनने के लिए हमने अपना दल बना दिया है कि जब कोई नहीं सुनेगा तो आज़ाद समाज पार्टी सुनेगी, दलित समाज के नौजवान सुनेंगे, भीम आर्मी के नौजवान सुनेंगे और काम करेंगे। अवसर की तलाश है, जिस समय जारी है, तो साबित काम से होगा। जब मुझे अवसर मिलेगा मैं बताऊंगा कि कौन अच्छा है कौन बुरा है।
तो मतलब मायावती जी को आप देवी मानने से इनकार तो कर ही रहे हैं ना?
नहीं, देवी, मैं कह रहा हूँ देवी का कॉन्सेप्ट ही गलत हो गया ना।
तो मतलब मायावती भी गलत हो गई अगर इस तरह का बयान उन्होंने किया कभी।
नहीं, देवी का कॉन्सेप्ट गलत हो गया। वो नेता है, उन्होंने अपने समय में खूब काम किया है, एक उम्र के साथ भी होता है। आपके यहाँ 60 साल के कौन एंकर बनाता है? देखिए आप समझ रहे हैं ना, समय के साथ चलता रहता है।
मायावती को आप कह रहे हैं कि आप छोड़ दे, वो राजनीति रिटायर हो जाए,
नहीं, मैं तो सभी को कह रहा हूँ, सरकार भी 60 साल के बाद रिटायर कर देती है, तो नेताओं को भी आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ छोड़ना चाहिए। नए लोग हैं, नए अवसर के साथ आ रहे हैं, नई उम्मीदों के साथ आ रहे हैं, नए जोश के साथ आ रहे हैं, तो मौका देना चाहिए। क्या बुराई है भाई, वो दे तो रहे हैं ना, तो कुछ और जो गरीब दलित है उनके बारे में भी सोचना चाहिए।
लेकिन वो उनकी राय तो बहुत अलग है आपको लेकर, आपको भी मालूम है। और देखिए मतलब चेहरे पे मुस्कान आ गई उनकी राय के नाम से, क्योंकि हर किसी को मालूम है कि वो चंद्रशेखर को लेकर क्या कह रही हैं। वो कह रही हैं कि आपको कभी कह देती हैं कि वो bjp का आदमी है, कभी कह देती हैं कि भाई दूसरे दल का आदमी है। आप किसके आदमी हैं और इतनी नाराजगी मायावती से आखिर क्यों हो गई?
नहीं, मेरी कोई नाराजगी नहीं, बुआ जी आज भी कह रहा हूँ, बुआ भतीजे में कहाँ नाराजगी होती है? सवाल ये है ना, देखिए आप देख रहे हैं ना, ये ऐसा ही चरित्र है मेरा। मेरे बारे में आप कुछ भी कहते हैं साबित नहीं कर सकते हैं, तो मेरी उनसे कोई नाराजगी नहीं है। वो मुझे कुछ भी कहें, कहने दीजिए, अवसर होता है। देखो जब आदमी अपनी ज़मीन सरकती देखता है ना तो कुछ ना कुछ कहता है, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो ये कह रहा हूँ कि आपने लंबे समय तक इनकी लड़ाई लड़ी है, इनको वोट दिया है, तो इसलिए जो है ना अब इस काम को छोड़ के ना आप निर्णायक उसमें आइए, क्या दलितों का भविष्य क्या है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है, निजीकरण, तमाम तरह की चीज़ें, उसके बाद दलितों का भविष्य क्या है, इस पर कभी उनको बोलना चाहिए। और ये जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती वाले बैठे हैं, ये भी उनके परिवार के, उनके बारे में बोलना चाहिए। मैं आपको सीरियसली बताता हूँ होता क्या है। उनके पास जो एक नेताजी है ना, जिन्होंने सब बेड़ा गर्क किया, मैंने पहले भी कहा था, अब उनका कब्जा हो गया वहाँ।
अब सतीश चंद्र मिश्रा जी उसके मालिक हो गए बहुजन समाज पार्टी के, इस वजह से सब खराब हो गया,
पार्टी है, मालिक बता रहे हैं तो वो प्राइवेट लिमिटेड हो गई है क्या?
मालिक हो गए भाई कि चलती है क्या? बहुजन विचारधारा थी कभी, अपने मुद्दे थे, आज पता नहीं कहाँ कहाँ किन पिचों पे बात करते हैं। हमारे मुद्दे अपने होते हैं, हमारे अपने मुद्दे हैं, हम हिस्सेदारी चाहते हैं, हम एजुकेशन चाहते हैं, हम डेवलपमेंट चाहते हैं, हम जो है तमाम तरह से रोजगार के अवसर चाहते हैं। तो इन सब चीज़ों से कुछ चलेगा नहीं। अब जनता समझ रही है कि लंबे समय तक बातें करने वाले आज अब उनसे मुंह फेर बैठे हैं, तो जनता ने मुंह फेर लिया। चुनाव के समय आपको इस, इस चीज़ का एहसास हो जाएगा। अब दलित जो है ना रोएगा नहीं, अब वो अपने पैरों पर खड़ा होगा और पैरों पर खड़ा होने के लिए जो नौजवान आप सामने देख रहे हैं ना, उन्होंने तैयारी कर ली है। अब ये करके दिखाएंगे और इनकी मेहनत पे आपको शक नहीं करना चाहिए, क्योंकि अवसर की बात होती है, जिसको अवसर मिलेगा वही करके दिखाएगा।
नहीं, अब, अब चूंकि अब युवाओं की बात कर दी आपने, तो आ, एक वक्त आप पर एनएसए लगाकर आपको जेल में रखा गया, तबीयत भी बिगड़ी, तमाम चीजें हुई, युवा आप भी हैं और युवा मन जो होता है वो बड़ा बदला लेने वाला होता है। किंग मेकर बनते हैं आने वाले चुनाव में, किंग बनते हैं, बदला लेंगे जिसने एनएसए लगाया था।
देखिए, मैं विचारधारा से जुड़ा व्यक्ति हूँ, अपने जो है ना गुरुओं को, संतों को मानता हूँ, अपने महापुरुषों को मानता हूँ। तो हमारे यहाँ तो जोड़ने की बात की गई। सतगुरु रविदास जी महाराज कहते हैं सत्संगत मिल रही है माधुप जैसे मधुमक्खीरा, कि ऐसे रहना चाहिए समाज को जिस तरह से मधुमक्खी रहती है छत्ते में, परिवार बन के रहना चाहिए, इकट्ठे रहना चाहिए। तो मैं बदले की नहीं बदलाव की भावना रखता हूँ। कब तक हम लोग जो है ना घिसी पिटी उसमें लगे लगे रहेंगे कि बदला बदला बदला, क्या बदला? हमारा जीवन तो कुछ नहीं बदला। मैं अभी यहाँ हूँ, ये स्मार्ट सिटी है, सबसे पहले घोषणा हुई थी, कल गड्ढे बने इतने बड़े बड़े कि आदमी की गहराई के गड्ढे हैं यहाँ इलाहाबाद में। ये विकास है, अभी मैंने अखबार में अभी पढ़ा, bjp ने कहा कि हम वो बना रहे हैं एक्सप्रेसवे, गाजीपुर और लखनऊ वाले में आज दरार पड़ गई है, अभी उद्घाटन नहीं हुआ। ये हालात है डेवलपमेंट की।
नहीं नहीं, हम एनएसए वाले पर बात का, हम इस पर भी बात कर लेंगे चूंकि
मैं धन्यवाद करता हूं सरकार का, उन्होंने एनएसए लगा के दलितों को बताया कि तुम्हारी औकात यह है, अगर अपने अधिकारों के लिए लड़ोगे तो बंद कर देंगे। नहीं डरते, ना उनकी जेल से डरते, ना लाठी से, ना मुकदमे से, और सौ से ज़्यादा मुकदमे आप चेक करा लीजिए। इस सरकार से बदला नहीं लेंगे, इस सरकार को भी सुधारेंगे। हमारा मकसद नहीं है बदला लेने का, सब लोग इस देश के वासी हैं, हम लोग अंतः भारतीय हैं। किससे बदला लेंगे? सरकार से? ये तो Neta बदलते रहते हैं, bjp वाला congress में, congress वाला बसपा में, बसपा वाला समाजवादी, किससे बदला लेंगे? सोच की लड़ाई है। एक तरफ दो विचारधारा सीधी सी, एक तरफ आरएसएस की विचारधारा, एक तरफ बाबा साहब की विचारधारा। हम बाबा साहब की विचारधारा के साथ खड़े हैं, तो अपनी विचारधारा पे काम करेंगे, सबको तैयार करेंगे कि बदलाव। कब तक दलित पिछड़े अगड़े हिंदू विंदू के नाम पे ठगे जाते रहेंगे? अब समय आ गया।
नहीं ठीक है, मतलब आप अगर ये बात कह रहे हैं कि चूंकि आप ये कह रहे हैं कि भाई एक समाज का मुझे लीडर आप क्यों कह रहे हैं, आप सर्व समाज का कहिए, लेकिन आ, हम अगर आपके समाज की ही बात करें तो आ, सोशल मीडिया पर आप देखते ही होंगे कि किस तरह के कमेंट्स होते हैं और क्या होता है। उसको लेकर आपकी पार्टी को लेकर एक बड़ा आम राय ये है जो युवा है आप, और मैं कमेंट्स के आधार पर कह रहा हूं कि वो उनका कहना है कि आप एज अ भीम आर्मी, तो उन्हें तो दिखता है कि हाँ ये जो है वो हमारी आवाज है और ये हमारे लिए लड़ेंगे, लेकिन जैसे ही पार्टी बन जाती है तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं अब तो गड़बड़ हो गया, पार्टी कैसे बन गई, ये तो वोट बंटवा देंगे, ये तो इधर चले जाएंगे उधर चले जाएंगे। तो इसको लेकर युवाओं से आप बात करते हो, क्या मैसेज देते हैं, कैसे कन्विंस कर रहे हैं आप लोगों को?
देखो सारी लड़ाई ना जो है ना वो हौसले की है, सब कन्वेंस हैं। मैं तो जानता हूँ IT cell बहुत मजबूत है, हमारे उस पर कमेंट कौन करता है मैं तो नहीं पढ़ता, मगर मुझे पता है कि bjp IT cell के लोग हमारे उस पर कमेंट जरूर करते हैं, कभी किसी नाम से कभी किसी नाम से, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं युवाओं के बीच रहता हूँ, अगर मेरा हौसला डाउन हो रहा होता और युवा मुझसे सवाल कर रहे होते तो मैं क्यों आगे बढ़ता, मैं पीछे हट जाता। भाई समाज से तो Neta होता, Neta से कोई समाज नहीं होता है। तो उस समाज ने विकल्प दिया और हमें पंचायत चुनाव में वोट दिया है, तो ये वोट ही तो दिया है उन्होंने, वोट नहीं दिया है उन्होंने, हमें अपनी जिम्मेदारी सौंपी है। और मैं तो आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, जितने जिला पंचायत जीते हैं, कल ही उनसे कहा था सब लोगों से कि सब लोग फील्ड में रहें। आजकल नेताओं में सीरियसली बात भाई आपको बता देता हूँ, आजकल लोग ये चयन करके आते हैं राजनीति में, इसलिए लोग आना चाहते हैं क्योंकि 90% लोगों की सोच है कि यहाँ पैसा है, यहाँ पावर है, यहाँ जो है ना चमक है, यहाँ से जो है ना अवसर मिलेंगे, बगाड़ी बंगले खड़े हो जाएंगे। ये इस सोच के साथ नहीं आया, इस सोच के साथ आया कि राजनीति सत्ता में भागीदारी करके सत्ता को साधन बना के सदियों से जो व्यवस्था चली आ रही है उसको चेंज करना है। सत्ता मात्र साधन है, यही हमारे महापुरुषों ने बताया। इस साधन के जरिए, क्योंकि लोकतंत्र है, पहले युद्ध होते थे, तलवारें चलती थी, अब कहाँ चलती हैं? अब तो वोट से तय हो जाता है कि सरकार किसकी बनेगी और किन के लिए काम होगा। तो आप, मैं जो आपसे सीरियसली कह रहा था ना कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में घोटाला हुआ, आपने पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया उत्तर प्रदेश देश के अंदर, उसकी रिपोर्ट नहीं मान रहे हो, तो सीधा कहो ना कि bjp के लोग दलित और पिछड़ों के विरोधी हैं। क्यों, कहने में क्या डर है, क्या दिक्कत है कहने में? जब आप उनके अधिकार नहीं दे रहे हो तरक्की कैसे होगी? भाई हम लोग ये कहते हैं सबका साथ सबका विकास, तो जब आप उनकी तरक्की में बाधा बन रहे हो तो इसका मतलब आप उनके खिलाफ हो, तो वो तो हम लेकर रहेंगे।
नहीं, अब देखिए आप कह रहे हैं कि bjp जो है वो दलित विरोधी है, लेकिन हम उसी पार्टी के साथ देखते हैं रामदास अठावले जी को, हम हमने देखा था रामविलास पासवान जी को, चूंकि अब नहीं है, जब तक थे तो मंत्री पद पर थे। तो कहीं ना कहीं समाज में भाई दो धारा तो है ही ना आपकी समाज के अंदर कि भाई दलितों का प्रतिनिधित्व तो कहीं ना कहीं bjp के भी Neta bjp से जुड़ रहे हैं लोग और मजबूती से हैं, उनको मंत्री बनाया जा रहा है।
वो मंत्री समाज के बारे में कुछ बोल सकते हैं, उनकी हैसियत है वहाँ?
वो अगर बोल सकते तो ये उत्तर प्रदेश वाला मामला सोल्व नहीं हो जाता। इतने पिछड़े मंत्री हैं यहाँ, सरकार से कहते भाई हमारे बच्चों का हक क्यों छीन रहे हो, उनके जात के Neta हैं भाई, उनका हक दे दो, तो क्यों नहीं दे पा रहे हैं? ये मोहरे हैं, अपना भला करा सकते हैं। ऐसे तो मैं भी बन जाता। क्या आप समझते हैं कि चंद्रशेखर को विधायक एमपी बनने के लिए अगर वो किसी पार्टी में चला जाए तो कोई दिक्कत आएगी? ये दल इसलिए खड़ा कराया कि दलितों की, पिछड़ों की, मुसलमानों की, उनकी स्थिति पे, उनके मुद्दों पे बात हो सके। सच्चर कमेटी पे बात क्यों नहीं होती कभी? मुसलमानों की स्थिति दलितों से बुरी है, उनका Neta कौन है, उनकी बात कौन करेगा? तो नहीं होती है। किसकी नहीं होती है? अब दलित समाज में सबसे बड़ा वर्ग है जिसको वाल्मीकि समाज कहते हैं, सफाई कर्मचारी। प्रधानमंत्री जी उनके पैर धो रहे थे इलेक्शन से पहले। सीवर में इतने लोग मरते हैं, आज वो ठेकेदारी पे हैं, उनकी जान जाती है, उनकी हत्याएं होती हैं, उनके साथ परेशानियां खड़ी होती हैं, और वो इस ठेकेदारी में गुलामी को, इस मुफलसी की जिंदगी को झेल रहे हैं। हमने कहा कि जिस दिन हम लोगों को मौका मिलेगा कोई ठेकेदारी व्यवस्था सफाई कर्मचारी में नहीं रहेगी, सब परमानेंट हो जाएंगे।
चूंकि चंद्रशेखर जी आपने देखिए जिक्र किया मुसलमानों की स्थिति का और तमाम, और देखिए दलित वर्ग जो है एक बड़ा तबका है, यूपी के सियासी में सियासत में दखल रखता है और आप उसको गोलबंद करने की कोशिश कर रहे हैं, ये दिख रहा है सबको, ईमानदारी से दिख रहा है। लेकिन सवाल ये है कि आ, क्या सिर्फ दलितों को परेशान एक आधुनिक वर्ग कर रहा है? क्योंकि अब हम देखते हैं, घटनाएं पढ़ते हैं, घटनाओं से मैं बात कहता हूं अपनी। कासगंज में खबर आती है कि यादवों ने बारात नहीं चढ़ने दिया दलितों को। जौनपुर में मुसलमानों ने पर आरोप लगा कि उन्होंने दस घर जला दिए दलितों के।
ठीक है,
तो समाज में जो जिस तरीके की गुंडागर्दी है जहां और जिन लोगों के साथ अत्याचार हो रहा है दलित वर्ग के साथ, तो उसे करने वाला एक वर्ग नहीं है, कई वर्ग है।
जी एग्रीड, एग्रीड, सहमत हूँ।
तो वैसे मसलों पर चंद्रशेखर की आवाज आती हुई क्यों नहीं सुनाई देती?
अभी ये जो मामला हुआ है ना बिजनौर वाला, उसमें जो आरोपी है मुस्लिम है लड़का, वो मैं गया था वहाँ, कौन कहता है आप लोग ये जो है ना, ये जो पिक्चर बनाई गई है, मैं आज भी आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, अपराधी की कोई जाति नहीं होती, बिल्कुल नहीं होती। जो अपराध करेगा वो उसको सजा मिलनी चाहिए, चाहे वो दलित वर्ग का क्यों ना हो। मैं आपके उस चैनल के माध्यम से कहता हूं कि उत्तर प्रदेश में देश की बहन बेटियों को सम्मान से जीने का अधिकार है, उनको भी पुरुषों की तरह घूमने का आज़ादी है। अगर उनको आज भी इस देश में उनकी हत्या रेप होती तो मुझे बताओ कि क्या दलितों से बुरी दोयम दर्जे की ज़िंदगी उनकी नहीं है? तो वो कानून व्यवस्था और ये तमाम तरह की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और महिला शिक्षा और महिला सशक्तिकरण कहाँ है? ये सिर्फ झूठे तो बातें हैं। तो मैं तो हमेशा बोलता हूँ, देखो ऐसा होता है ना कि जैसे जो मामला मेरे संज्ञान में आ जाएगा और जिस भी प्रदेश का हो, मैं ऐसा नहीं bjp के खिलाफ ही, जहाँ congress की सरकार में होता मैं कहता हूँ राजस्थान से ज़्यादा बुरी सरकार congress की नहीं होगी दलितों के लिए। वहाँ उन्होंने congress दलितों का इतना बुरा हाल कर रखा सरकार ने, मेरा बस चले तो उस मुख्यमंत्री को खींच के लाऊं बाहर जनता के बीच में कि वो इसलिए वोट लिए थे।
क्या करेंगे, खींच कर लाएंगे जब तो।
हाँ तो वही बता रहा हूँ ना, इसलिए बतलाऊंगा कि ये चुनाव के समय पैर पकड़ते हैं और कहते हैं हम दलितों के मसीहा हैं, पिछड़ों के मसीहा हैं, मुसलमानों के मसीहा हैं, अगड़ों के मसीहा हैं, और फिर चुनाव के बाद इनको उनमें से बदबू आती है। योगी जी तो साबुन वाबुन रखवाते हैं, धुलवा उलवा के तब बुलवाते हैं कि आओ।
नहीं, अब अब चूंकि congress की बात हो गई, priyanka gandhi आपसे मिलने अस्पताल तक पहुंची, आपको भाई कहती हैं, उनके साथ को कैसे देखते हैं? यूपी में congress को भी बैसाखी की जरूरत है, ये आप भी आभास होगा आपको। समाजवादी पार्टी के साथ मुलाकात हो रही है आपकी, वो ऐसे ही, और राजभर जी को लेकर भी तमाम अटकलें हैं, अटकलें हैं, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आपने इसको खारिज किया है।
ठीक है,
तो आगे का रास्ता कैसे तय होगा, सत्ता की भागीदारी कैसे तय होगी? विपक्ष में बैठकर ही रह जाइएगा या फिर सत्ता के साथ कदमताल करिएगा, तब तो समाज का उत्थान होगा, लोगों की फाइलें आएंगी, कार्रवाई होगी, घर बनेंगे, जो सुख सुख सुविधाएं चाहिए वो तो सरकार का हिस्सा बनकर ही हो सकता है ना।
बिल्कुल सहमत हूँ आपकी बात। सरकार बनने का तो प्रयास कर रहे हैं, विपक्ष बनने का कहाँ कर रहे हैं?
और मानिए,
विपक्ष तो है ही पाँच साल से। जब विपक्ष चैन से पड़ के सोता है तो हम लड़ते हैं। विपक्ष का चुनाव, विपक्ष का मतलब ये नहीं होता कि चुनाव के समय वोट मांगे, उनके मुद्दों पे भी लड़ना पड़ता है। आप जो कह रहे हैं ना, देखो जो मेरे दुख में आया और जिसने मुझे भाई कहा, मैं मैंने उसको बहन स्वीकार किया। जिस दिन व्यक्तिगत उनके साथ कोई समस्या खड़ी हो जाएगी, उनका भाई साथ छोड़ देगा, चंद्रशेखर खड़ा रहेगा। आज आपको जबान देते हैं। और ये वादा सिर्फ उनसे नहीं है, देश की हर एक बहन से, कि जब किसी बहन को जरूरत होगी तो परिवार भी साथ छोड़ देगा, चंद्रशेखर खड़ा रहेगा। तो ये बात मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि सरकार तो सब लोग बनाना चाहते हैं, लेकिन हिस्सेदारी नहीं देना चाहते। और मैं समझता हूं कि हमने सबकी सरकारें देखी हैं, उन्होंने उनकी सरकारों में अगर दलितों का जीवन बदल जाता तो चंद्रशेखर की जरूरत क्यों पड़ती है? नौजवान हमारे साथ क्यों आते? ये जो जिम्मेदार लोग हमारे साथ क्यों आते? आज उनको पता है कि वो लोग लड़ना नहीं चाहते, वो सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स से डरे हुए हैं, वो लोग सामना नहीं कर सकते। एक आदमी जो सामना कर सकता है वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं। मैं कल यहाँ आया था, विश्वास कीजिए आपके चैनल के लोग जानते हैं कि ये तमाम लोग नाराज हो रहे थे कि इतनी भीड़ कहाँ से आ गई। अब मैं पैसे देके तो नहीं बुलाता किसी को, तो वो मुझसे प्यार करते हैं, मुझ में विश्वास दिखाते हैं, इसलिए मैं उनकी बात को आगे रखता हूँ। अब दलितों के पास ऑप्शन है भाई कि वो जो अच्छा काम करे, जो मैदान में रहे, जो उनकी लड़ाई लड़े, उसको वो करें, आगे बढ़ाएं। ऐसे मुखौटों को बंद करें जिनके जो सिर्फ जो है चुनाव के समय आते हैं।
सीधा सवाल है, गठबंधन किससे होगा या पूरी की पूरी सीट पर ही चुनाव लड़ जाएंगे आप?
पूरे जनता से गठबंधन करेंगे और पूरी सीट पे भी लड़ जाएं।
अभी देखिए यही लाइन मैं मैं इसको बढ़ा दीजिएगा आप मेरी बात को।
देखिए मेरी एक सेकंड,
प्रमोद जी अभी आए थे, कह रहे थे कि जनता से गठबंधन करेंगे, आपकी भी लाइन है कि जनता से गठबंधन करेंगे।
अब आप ही तो बता रहे हैं कि Neta हम, तो Neta तो सीधी बात करते हैं। देखिए आप समझिए ना कि वोट किसको देना है, नेताओं को या उसको। गठबंधन तो समाजवादी बीएसपी का भी हुआ था, क्या हुआ परिणाम? और देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, समाजवादी गई क्योंकि जनता ने पसंद नहीं किया, बीएसपी गई जनता ने पसंद नहीं किया, bjp जाएगी क्योंकि जनता पसंद नहीं करेगी। तो जिसको जनता पसंद नहीं करेगी वो जाएगा, कोई हो। कल अगर चंद्रशेखर अच्छा काम नहीं करेगा, चंद्रशेखर भी चला जाएगा।
अच्छा मानिए कुछ
तो इसलिए गठबंधन जनता से होगा और प्रयास करेंगे नौजवानों के मुद्दे पे। देखो सरकार भाग नहीं सकती है, मैं नहीं जाऊंगा मंदिर मस्जिद के मुद्दे पे, मैं नहीं जाऊंगा धर्म के मुद्दे पे। मैं तो ये पूछना चाहता हूं कि इस देश प्रदेश में युवाओं को रोजगार कहाँ से मिलेगा? ये जो विज्ञापन आप छपवा देते हैं, कहीं उसकी क्या नाम बंगाल की फोटो लगा देते हैं, कहीं अमेरिका की फोटो लगा देते हैं, इनसे काम चल जाएगा क्या?
नहीं, चूंकि चंद्रशेखर जी आप कह रहे थे कि आप मुद्दे पर रहेंगे, तो मेरा ये कहना है कि यूपी की सियासत की लाइन जो है वो जातीय से ज्यादा इस वक्त जो है कई पार्टियां जो है, बड़ी पार्टी bjp है या और भी, तो धर्म को लेकर एक सियासी लकीर खींचने की कोशिश हो रही है। ओवैसी भी खींच रहे हैं और bjp भी खींच रही है। जब आपको भी पता है कि आपके भी समाज में बहुत युवा है और, अ, सबके हाथ में इस वक्त फोन है, डेटा है सबके फोन में, सब वीडियो देखते हैं इंटरनेट पर और तमाम ऐसी चीजें आ रही हैं, अब्बा जान आ रहा है, तालिबान आ रहा है, चचा जान आ रहा है।
जी।
तो जब धर्म की लकीर खींच दी जाएगी तो वहां तो जातीय व्यवस्था आपकी कमजोर पड़ जाएगी, तो जातीय गोलबंदी कैसे होगी और फिर सीट आप कैसे जीतिएगा?
देखिए, हमने कहा ना हम कैडर का काम करते हैं, कोई कितनी धर्म वर्म की लकीरें खींचे, हमारा कार्यकर्ता हिलने वाला नहीं है। वो पाँच साल की मार उसको याद रहती है। हम यही तो सिखाते हैं पूरे पाँच साल, हम सिर्फ चुनाव के समय थोड़े जाते हैं भाई बीच में, चुनाव जनता के बीच में हम पूरे पाँच साल रहते हैं और हम यही सिखाते हैं कि देखिए धर्म से तो इतने दिन से पहले तो आज तो आप मंदिर वंदिर में घुस पा रहे हैं, दलित पहले कौन घुसने देता था व्यवस्था के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं उनसे यही समझाता हूँ कि धर्म तो अब राम मंदिर और सब चीज़ों पे बात हो चुकी है, अब ये पूछो रोजगार कहाँ से मिलेगा, एजुकेशन कहाँ से मिलेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ से आएगा, आपके विकास के लिए रास्ते कहाँ से बनेंगे, महिलाओं की सुरक्षा कैसे होगी, बहन बेटियों को न्याय कैसे मिलेगा। एनसीआरबी का डाटा जो बढ़ रहा है, अभी आज ही का डाटा है ना, कल का, कि छियासठ परसेंट महिलाओं पे अत्याचार की घटनाएं बढ़ गई हैं उत्तर प्रदेश में। इसको कानून का राज कहते हैं, इसको राम राज कहते हैं, मजाक करते हैं। तो वो लोग लाना चाहते हैं इस पिच पे क्योंकि उनकी पिच है धर्म की, हमारी पिच जो है ना वो मुद्दे हैं, तो हम नहीं आएंगे इस पिच पे। और हमें पता है कि इस पिच पे जो भी आएगा ना वो bjp से मात खाएगा।
अच्छा, आप भी मुद्दे की बात कर रहे हैं, congress भी कह रही है मुद्दे की बात करेंगे। हम देख रहे हैं कि युवा Neta हैं, अ, कन्हैया, फिर जिग्नेश हैं, उनको congress बातचीत चल रही है, कोशिश है congress में लेते आया जाए। ऐसा तो नहीं है कि अब आप भी या आपको congress जो है वो अप्रोच कर रही है और
देखो, लड़ाई विचारधारा की है।
congress की विचारधारा से आपकी लड़ाई है?
मेरी लड़ाई तो वो जो सामंती, वो जो पूंजीवादी अन्याय अत्याचार, जाति पे आधारित जो अन्याय अत्याचार, उससे आधारित जो विचारधारा, मानवता मानव कल्याण की विचारधारा हम रखते हैं और उसके खिलाफ जो विचारधारा है उससे हमारी लड़ाई है, व्यक्ति से लड़ाई नहीं है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि सब लोग मुद्दों की बात कर रहे हैं, लेकिन उनकी सरकारें तो हैं, तो वहाँ अपना अच्छा काम करके दिखा दें।
अच्छा, ये बताइए चंद्रशेखर जी, कुछ सीटें आ जाती हैं हाथ में और सरकार बने के बनाने के करीब पहुंच जाती है bjp, समर्थन होगा, कहेंगे कि मंत्री बना देंगे, आइए, जाइएगा।
जी जी, प्रधानमंत्री बनाएंगे तो भी नहीं जाऊंगा, दुश्मन के खेमे में नहीं खड़ा होऊंगा।
bjp दुश्मन है, घोषित दुश्मन है, अब ये मान।
हाँ, विचारधारा से दुश्मन है। देखिए, जिसका चरित्र होता ना, जैसे हमें काशीराम साहब ने सिखाया कि एक, एक वो लो सुई, उसको नींबू में डबाओ और फिर उसको दूध की बाल्टी में छोड़ दो तो पूरा दूध फाड़ देगी। ये चरित्र है भाजपा का। तो आरएसएस भाजपा के चरित्र के लोगों के साथ नहीं खड़े होंगे। जीवन में मरना पसंद करेंगे लेकिन इस गुलामी को स्वीकार करना पसंद नहीं करेंगे।
ब्राह्मणवाद का आरोप लगता है और लगाते भी हैं लोग bjp को लेकर। आ, कुछ वक्त तक आपके नाम के साथ चंद्रशेखर RAVAN जुड़ा था, आप उस पर आप उस पर बात
आज तक कभी, आज तक ने कभी एक सवाल नहीं छोड़ा, हमेशा पूछती है आज तक।
मैं हाँ तो अब मेरा जानना यह है, चूंकि जब आप नाम लगा रहे थे और आप देखिए कानून की पढ़ाई की है, आपको सारा तिया पाचा मालूम है,
जी।
RAVAN नाम लगा रहे थे, मालूम था कि RAVAN जो है वो ब्राह्मण कोटि से, तो ऐसे में नाम लगाने के पीछे का मैसेज क्या था और नाम हटाने के पीछे का मैसेज क्या है?
देखिए, पहली बात जो है ना, ये आप बता रहे हैं कि RAVAN ब्राह्मणों से, तो हमने तो कुछ लिखा नहीं है इस देश में। इस इतने लंबे समय से जब हम दलित बने, जब हम शूद्र बने, हमने कुछ लिखा नहीं है। ये धर्म ग्रंथ और सब चीज़ें हमारे लिखे हुए तो नहीं, तो ये तो हमने कहानियों में पढ़ा है, तो कहानियों में हमने बहुत कुछ पढ़ा है। तो इसलिए मैं कहानियों पे आज नहीं जाऊंगा। मैं ये कहूँगा कि नाम की जगह ना काम को हम लोग परफॉर्मेंस दें। तभी तो मैं कह रहा था कि आप जाति से मुझे जोड़ रहे हैं, कि आप कह रहे हैं कि आप दलित समाज को कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं कि आने वाले कल में पिछड़ों के लिए लड़ने वाला जातिगत जनगणना पर मुझसे ज़्यादा कोई सक्रिय व्यक्ति नहीं मिलेगा। चाहे मेरी जो है ना, मेरी मेरी जूते घिस जाएं, चाहे मुझे काला पानी की सजा हो जाए, चाहे सरकार मेरे ऊपर ऐसा लगा दे, मैं जातिगत जनगणना कराने के लिए खड़ा रहूंगा। क्योंकि मुझे पिछड़ों से भी ज़्यादा चिंता अगड़े लोगों की है। क्योंकि मैं सोचता हूँ पहले कहाँ लाल बहादुर शास्त्री जी का नाम हुआ था, कायस्थ समाज का कितना बड़ा रोल था, बनिए लोगों का कितना रोल था हमारे देश की अर्थव्यवस्था में, आज कहाँ है सब लोग। तो आज ना प्लोटोनोमी, एक ये नई अर्थव्यवस्था, इसका जिक्र पहले भी हुआ था।
अच्छा,
ये अर्थ, एक सेकंड, ये अर्थव्यवस्था अब आ गई है कि सर, पूरी सरकार मिलकर चंद अमीरों को अमीर बनाने में लगी हुई है, इसको प्लूटोनोमी कहते हैं इस अर्थव्यवस्था को। ये सरकार लागू कर रही है। निजीकरण पे भी अब सरकार को मजा चखाएंगे। अब आंदोलन की भूमिका में रहेंगे। अगले पाँच छः साल बारिश, पाँच छः महीने बारिश खत्म होने दो, सोने नहीं देंगे उत्तर प्रदेश में भी और देश के अंदर भाजपा के लोग। आप चिंता मत करो।
बिल्कुल, अब मतलब बिल्कुल दो छोटे-छोटे सवाल हैं मेरे आपके पास, क्योंकि वक्त की बिल्कुल कमी है, मुझे कहा जा रहा है ख़त्म करने के लिए। पहले तो मैं ये पूछ लूं, कुछ नाम लेता हूं, आप बताइए कि ये आप इनको क्या मानते हैं? दलित तो पिछड़ों के साथी मानते हैं, दुश्मन मानते हैं, या इनको, इन पर आपकी कोई राय नहीं है? योगी आदित्यनाथ,
तो अभी देखा हाथरस में हमारे साथ क्या किया, पूरा पूरा सिस्टम लगा दिया कि एक दलित बच्चे को न्याय ना मिले। और अभी आरक्षण में घोटाला लगा गया, दलित पिछड़ों के पूर्ण रूप से विरोधी। और अभी तो जो है अगड़ों में भी कई वर्गों के विरोध जाति का जनगणना होगी, सब खुल के आ जाएगा।
दिनेश शर्मा,
अब कह रहे हैं ब्राह्मण खतरे में है, लेकिन वो इनके उप मुख्यमंत्री हैं, तो फिर बताइए कहाँ खतरे में है? अब उनके पास ऐसे मुख्यमंत्री तो फिर ब्राह्मण कैसे खतरे में है बताइए?
स्वामी प्रसाद मौर्य
अच्छे Neta हैं, सम्मान करता हूँ।
दलितों के साथी हैं?
हाँ साथी हैं,
मायावती जी,
बिल्कुल साथी हैं।
अखिलेश यादव,
पाँच साल की सरकार का अनुभव आप देख लीजिए।
आप बताइए।
आप अनुभव देख लीजिए, अनुभव से तो पता लगता ना आप कैसे को करते हैं।
तो आपका अनुभव कड़वा रहा ना,
मैं क्या कह रहा हूँ, कड़वा ही रहा। तो अब अब मिठास जो है वो समय बताएगा।
तो मतलब इस मंच से यह कहा जा सकता है कि अखिलेश यादव दलित पिछड़ों के विरोधी है,
वो तो पिछड़े वर्ग से आते हैं, मैं उन पे क्यों बात करूँ, आप मुझसे बात करो ना।
तो दलितों के विरोधी है?
चंद्रशेखर क्या है, चंद्रशेखर बताएंगे, मैं कोई समाजवादी का मेंबर थोड़ा ही हूँ।
नहीं, राय तो नेता को लेकर नेता की होगी ना, ऐसा।
ओहो, फिर वही, आप वो जब आएंगे ना आपके यहाँ तो शायद आ नहीं रहे हैं, आप उनके यहाँ से कोई आएगा तो पूछेगा, तो वो बताएंगे कि वो अब
priyanka gandhi को लेकर क्या सोचते हैं?
अब आपने ही तो बताया कि उन्होंने वो मुझे भाई कहती है तो मैं बहन कहता हूँ।
तो, तो आप मानते हैं कि वो दलितों पिछड़ों की साथी है?
देखो मेरी बात सुनिए, उनका बेस वोट क्या है? इस देश में कई पार्टी ऐसी जिनका बेस वोट नहीं है। बेस वोट उनका, उनको मुद्दों की बात करनी पड़ेगी। जैसे आम आदमी पार्टी बेस वोट बताइए क्या है? आप मुझसे तो कह रहे हैं, मुझे आप ये तो कह सकते हैं ना कि मेरे साथ मेरा समाज खड़ा है।
देखिए, जिक्र जिक्र में आपने ना ऐसी पार्टी का नाम ले लिया जिसके बारे में पूछना ही वाला था कि गठबंधन क्या आप उधर का ही रास्ता आप देख रहे हैं क्या गठबंधन के लिए?
देखिए फिर ये जो है ना लड़ाई सिर्फ विचारधारा की और उसकी है, अधिकारों की। तो जो जहाँ से अधिकार अपने लोगों के सुरक्षित रहेंगे करेंगे, और जो कुछ होगा आप लोगों के सामने होगा। मीडिया से कोई चीज़ छिपती नहीं है, सारे नेता आपसे बात करते हैं।
अच्छा, आखिरी सवाल बहुत छोटा सा, चुनाव में कितनी सीटें जीतेंगे, जीतने का दावा कर रहे हैं?
आभार, बताइए। अब मैं EVM तो नहीं हूँ कि मैं बता दूं कि कितनी सीटें जीतेंगे। जो EVM सेट वेट करेगा वो तो बता सकता है। मुझे पता है कि मेहनत करेंगे, चुनाव का रिजल्ट आओगा, आएगा आपका सामने है। लेकिन मैं आपको एक बात ये बिल्कुल स्पष्ट तौर पे कहता हूँ, हमारे गुरु हमारे रहबर मान्यवर काशीराम साहब भी कहते थे कि बैलेट के साथ बुलेट की तैयारी रखना, कि आप वोट तैयार कर लो, उस वोट को चोरी कर ले। तो मैं वो कर रहा हूँ कि जिला पंचायत चुनाव अध्यक्ष का हमने देखा तो बुलेट से जो है ना बैलेट की चोरी जब EVM से हो रही है तो EVM के से अब जो है ना वोट की चोरी रोकने का इंतजाम भी हमने कर लिया है।
क्या किया है, ऐसी क्या तैयारी है?
ये जनतंत्र है, जनता जो चाहती वही होता है। क्या सरकार, आप सोचिए ना, कहते हैं कि ये जनतंत्र है, क्या सरकार कभी कोई कानून बनाने से पहले जनता की राय लेती है? नहीं लेती है ना। तो सरकार चंद लोग बैठ के बना लेते हैं और वो उनके फायदे के लिए बनाते हैं जो उनसे मिले हुए लोग होते हैं। अब जैसे इलेक्ट्रॉल बॉन्ड है, अब भारतीय जनता पार्टी देख सकती है किसको दूसरा इलेक्ट्रॉल बॉन्ड से किसको पैसा मिल रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को किससे मिल रहा है किसी को नहीं पता है। तो ये जो है ना सरकार का, सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग जो भारतीय जनता पार्टी करी, इससे नफरत है मुझे।
तो मतलब बैलेट और बुलेट दोनों की तैयारी है।
पूरी तैयारी और दम है पूरा, और चुनाव में दिखा देंगे।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया चंद्रशेखर जी, UP Tak के मंच पर आने के लिए, बैठक में आने के लिए। आपको चुनाव के लिए बहुत सारी आपकी शुभकामनाएं आपको।
आज तक के इस पूरे परिवार को मेरी तरफ से बहुत बहुत मंगल कामनाएं। धन्यवाद।